नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अध्याय सात जिसका नाम है निर्देशांक ज्यामिति। तो बच्चों मैं आपको बता दूं, कक्षा नौवीं में भी हमने इस अध्याय को पढ़ा था कि निर्देशांक ज्यामिति क्या होता है। तो बच्चों कक्षा दस में भी निर्देशांक ज्यामिति से संबंधित हम प्रश्न करेंगे और निर्देशांक ज्यामिति क्या होती है इसके बारे में समझेंगे। चलिए देखते हैं। तो बच्चों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मान लीजिए ये ग्राफ पर हमारा ये होता है एक्स अक्ष धनात्मक, ये होता है हमारा एक्स अक्ष ऋणात्मक, ये होता है हमारा वाई अक्ष धनात्मक और ये होता है हमारा वाई अक्ष ऋणात्मक। ठीक है बच्चों, तो एक्स अक्ष को मैं यानी कि एक्स अक्ष को हम दूसरे नाम से भी जानते हैं जिसे हम कहते हैं भुज। क्या कहते हैं? भुज। और जो वाई अक्ष होता है उसे हम एक और नाम से जानते हैं जिसे हम कहते हैं कोटि। ठीक है बच्चों, उसके अलावा मैं आपको बता दूं ये जो एक्स अक्ष धनात्मक है, ये एक्स अक्ष ऋणात्मक, वाई अक्ष धनात्मक और वाई अक्ष ऋणात्मक। तो बच्चों ये जो भुज है और जो और ये जो कोटि है, यानी कि ये जो एक ऊर्ध्वाधर और एक क्षैतिज जो रेखा है, ये रेखाएं जब परस्पर एक दूसरे को जहां पर प्रतिच्छेद करती हैं तो बच्चों ये पटल यानी समतल को ये चार भागों में विभाजित करती है। ठीक है बच्चों, तो चार भागों में विभाजित करती है और इन चारों ही भागों को हम चतुर्थांश के नाम से जानते हैं। किस नाम से? चतुर्थांश के नाम से। तो बच्चों यहां पर एक्स अक्ष हमारा धनात्मक होता है और जहां पर हमारा वाई अक्ष भी धनात्मक होता है और इन दोनों रेखाओं से यहाँ पर बनने वाला जो चतुर्थांश है इसको हम कहते हैं बच्चों चतुर्थांश एक। क्या कहते हैं? चतुर्थांश एक। आगे देखते हैं, आगे है बच्चों एक्स अक्ष ऋणात्मक पर और वाई अक्ष धनात्मक से बनने वाला जो चतुर्थांश है बच्चों ये वाला होता है हमारा चतुर्थांश नंबर दो। क्या होता है? चतुर्थांश दो। ठीक है बच्चों, और ये वाला जहां पर हमारा एक्स अक्ष ऋणात्मक होता है और वाई अक्ष भी ऋणात्मक होता है तो ये वाला जो हमारा चतुर्थांश होता है बच्चों ये होता है चतुर्थांश तीन। और ये जो होता है जहां पर एक्स अक्ष धनात्मक होता है और वाई अक्ष ऋणात्मक होता है ये होता है हमारा चतुर्थांश चार। ठीक है बच्चों, और जहां पर ये दोनों रेखाएं प्रतिच्छेद करती हैं बच्चों इसे हम कहते हैं ध्रुव। क्या कहते हैं? ध्रुव बिंदु। और यहां पर बच्चों एक्स और अक्ष, एक्स यानी एक्स और वाई के जो निर्देशांक होते हैं वो दोनों ही क्या होते हैं? जीरो और जीरो। ठीक है बच्चों, तो हम यहां पर एक्स और वाई को यानी कि ग्राफ पर जब हम एक्स और वाई के मान को प्रदर्शित करते हैं तो बच्चों वो एक्स और वाई के जो भी मान होते हैं वो होते हैं निर्देशांक। क्या होते हैं? निर्देशांक। ये निर्देशांक चारों ही चतुर्थांश में आते हैं, जहां पर दोनों ही जो निर्देशांक हमारे दोनों ही निर्देशांक धनात्मक होंगे वो होगा हमारा चतुर्थांश एक। तो मैं यहाँ कह सकता हूं कि चतुर्थांश एक में हमारे x और y के जो निर्देशांक हैं वो दोनों ही क्या होंगे बच्चों, धनात्मक होंगे। आगे अगर बात करें चतुर्थांश दो में, तो यानी कि यहाँ पर जो हमारा x है वो ऋणात्मक होगा और y है वो हमारा क्या होगा, धनात्मक होगा। ठीक है बच्चों, तो चतुर्थांश दो में x क्या होगा, ऋणात्मक, और y क्या होगा, धनात्मक। उसी प्रकार बच्चों चतुर्थांश तीन में x और y दोनों क्या होंगे, ऋणात्मक होंगे। और चतुर्थांश चार में जो हमारा x है वो होगा धनात्मक और जो हमारा y है वो क्या होगा, ऋणात्मक। ठीक है बच्चों, तो निर्देशांक ज्यामिति में आपने समझा, निर्देशांक का, निर्देशांक ज्यामिति का मतलब होता है कि निर्देशांकों के माध्यम से ज्यामिति, यानी ज्यामिति का मतलब होता है जांचना या नापना। तो निर्देशांक के माध्यम से ग्राफ को यानी कि या किसी भी समतल को नापने के लिए जिस हम यू जिसका प्रयोग करते हैं उसे कहते हैं हम बच्चों निर्देशांक ज्यामिति। ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास दो बिंदु हैं कि किसी बिंदु की y अक्ष से दूरी उस बिंदु का x अक्ष या भुज कहलाती है। ठीक है बच्चों, तो ध्यान से देखिए y अक्ष से दूरी, ठीक है, और किसी बिंदु की x अक्ष से दूरी उस बिंदु का y निर्देशांक या कोटि होती है। मान लीजिए ये हमारा एक ग्राफ है, ठीक है, तो अगर मैं आपसे कहूं कि x अक्ष पर क्या करूं, x अक्ष पर, अगर x अक्ष पर बात करूं यानी कि हम x अक्ष पर ही चलेंगे, तो बच्चों x अक्ष पर हमेशा जो निर्देशांक होते हैं वहां पर x अक्ष पर y का निर्देशांक हमेशा क्या होगा, जीरो। क्या होगा, जीरो। x का निर्देशांक तो कुछ होगा लेकिन y का निर्देशांक क्या होगा, जीरो। तो जब भी हम इस शब्द का प्रयोग करेंगे कि x अक्ष पर, तो बच्चों x अक्ष पर जो x और y के निर्देशांक होंगे वो हमेशा क्या होंगे, x और जीरो। और उसी प्रकार जो y अक्ष पर, अगर मैं बात करूं कि y अक्ष पर, तो y अक्ष पर बच्चों x जीरो होता है और y अक्ष पर, y अक्ष पर जो निर्देशांक होंगे वो होंगे जीरो कोमा वाई, यानी कि y अक्ष पर y का तो मान होगा लेकिन x क्या होगा, जीरो होगा। तो x अक्ष पर निर्देशांक होते हैं x जीरो और y अक्ष पर होते हैं जीरो वाई। ठीक है बच्चों, तो आगे देखते हैं। आगे है बच्चों हमारे पास दूरी सूत्र। ठीक है, दूरी सूत्र, मान लीजिए ये हमारे पास निर्देशांक हैं, तो एक निर्देशांक यानी कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक की हमें दूरी ज्ञात करनी हो निर्देशांक ज्यामिति में, तो बच्चों हम यहाँ पर एक सूत्र का प्रयोग करेंगे। मान लीजिए ये एक रेखा है ए और बी, यानी कि बिंदु ए से बिंदु बी की दूरी, बिंदु ए से बिंदु बी की दूरी, यानी कि अगर बात कर रहे हैं ए बी की, तो बच्चों उसके लिए हम एक दूरी सूत्र का प्रयोग करेंगे, वो होगा ये अंडर रूट के अंदर x two minus x one का स्क्वायर प्लस में y two minus y one का स्क्वायर। <coughs> तो बच्चों मान लीजिए हमारे पास यहाँ दो बिंदु है ए, तो इसके कुछ ना कुछ निर्देशांक होंगे एक्स वाई। ऐसे ही बच्चों बिंदु बी है और इसके निर्देशांक भी, निर्देशांक भी क्या होंगे एक्स वाई। तो मैं मान लेता हूं जो बिंदु ए है इसके जो निर्देशांक हैं वो है एक्स वन और वाई वन। उसी प्रकार जो बिंदु बी है इसके जो निर्देशांक होंगे वो होंगे एक्स टू और वाई टू। ठीक है बच्चों, तो यहां पर यदि मैं x2 यानी कि x2 में से अगर x1 घटाकर उसका स्क्वायर कर दूं, उसके बाद में बच्चों यदि मैं y2 में से y1 घटा के और उसका स्क्वायर कर दूं और अंडर रूट लगा दूं और दोनों का सम कर दूं, तो वो क्या होगा, दूरी सूत्र। तो दूरी सूत्र याद रखना है बच्चों, आगे हम इस पर आधारित प्रश्न करेंगे। तो दूरी सूत्र होगा हमारा x2 minus x one का स्क्वायर प्लस में y2 minus y one का स्क्वायर अंडर रूट के अंदर। ठीक है बच्चों, तो ये हमें सूत्र यहां पर याद रखना है। तो आगे देखते हैं बच्चों इससे संबंधित कुछ प्रश्न। हमारे पास बच्चों प्रश्न है कि बिंदुओं के निम्नलिखित युग्मों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। मान लीजिए ये दो बिंदु हैं ए और बी। यहां पर ए के निर्देशांक है दो कोमा तीन और हमारे पास बी के निर्देशांक है चार कोमा एक। ठीक है बच्चों, इसे मैं मान लेता हूं एक्स वन और इसे मान लेता हूं वाई वन। उसी प्रकार इसे मान लेता हूं मैं एक्स टू और इसे मान लेता हूं वाई टू। ठीक है बच्चों, चलिए करते हैं। तो हमें पूछ रहा है बीच की दूरी यानी कि ए बी पूछ रहा है। तो ए बी क्या होगा बच्चों, अंडर रूट के अंदर x two minus x one का स्क्वायर प्लस में y two minus y one का स्क्वायर। चलिए करते हैं। अब बच्चों देखिए हमारे पास जो x2 है तो x2 हमारे पास कितना है चार minus x one, x one है हमारे पास दो, तो चार माइनस दो का स्क्वायर प्लस में y2। देखिए बच्चों y2 है हमारे पास एक माइनस और y1 है हमारे पास तीन। अब बच्चों आपके मन में प्रश्न होगा कि क्या हम इसे x2 और y2 मान सकते हैं, इसे x1 और y1 मान सकते हैं? बिल्कुल मान सकते हैं बच्चों, क्योंकि जब हमारा जो स्क्वायर होगा क्या होगा, स्क्वायर होगा, तो वो चाहे माइनस का ऋणात्मक का हो चाहे धनात्मक का हो, उसका जो हमारा आंसर आएगा यानी कि वो क्या आएगा, मान क्या आएगा, धनात्मक ही आएगा। मान लीजिए आपने किया माइनस तीन का स्क्वायर तो वो होगा प्लस का नौ, और मान लीजिए आपने तीन का स्क्वायर किया वो भी क्या होगा, प्लस का नौ। तो यहाँ पर एक माइनस तीन हो तो यहाँ पर आएगा माइनस दो का स्क्वायर यानी कि प्लस का चार। और यदि ये यूं होता आप इसको मान लेते कुछ भी तो तीन माइनस एक होता यानी कि दो, और दो का स्क्वायर भी बच्चों क्या होता चार। तो यानी कि आप इसको भी एक्स वन वाई वन मानकर इसको भी एक्स टू वाई टू मान सकते हैं। तो आगे देखते हैं, आगे है बच्चों हमारे पास कि चार में से हम दो घटाएंगे तो आएगा दो, तो दो का स्क्वायर होगा हमारे पास, प्लस में यहाँ पर आएगा एक माइनस दो यानी कि माइनस दो का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो दो का स्क्वायर होगा चार और माइनस दो का स्क्वायर भी क्या होगा चार, तो चार प्लस चार होगा बच्चों आठ, क्या होगा आठ। तो यहाँ पर हमारे पास जो ए बी आएगा वो आएगा अंडर रूट में आठ, क्या आएगा अंडर रूट में आठ। अब हम इसे अंडर रूट हटाएंगे तो ए बी बराबर होगा, इसके टुकड़े करेंगे दो गुना दो गुना दो। ठीक है बच्चों, तो ए बी आएगा हमारा अंडर रूट के अंदर दो गुना दो गुना दो, तो बच्चों दो का एक जोड़ा बाहर आएगा, तो जो ए बी आएगा हमारा वो दो अंडर रूट दो आएगा। क्या आएगा दो अंडर रूट दो। तो ए बी यानी कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी है, यानी कि इन दोनों के बीच की दूरी है वो कितनी होगी दो अंडर रूट दो। इस प्रकार हम दूरी सूत्र के माध्यम से दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं। आगे देखते हैं बच्चों, आगे हमारे पास वही प्रश्न है कि बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। यहाँ पर कुछ जो मान है ऋणात्मक है करके देखते हैं। तो मान लीजिए ये हमारा बिंदु ए है और ये हमारा बिंदु बी है, और बच्चों ए बिंदु के जो हमारे निर्देशांक हैं वो है माइनस पाँच कोमा में सात, और हमारा जो बिंदु बी है इसके निर्देशांक है माइनस का एक कोमा में तीन। ठीक है बच्चों, इसको हम मान लेते हैं एक्स वन और वाई वन, इसको हम मान लेते हैं एक्स टू और वाई टू। चलिए करते हैं। तो दूरी सूत्र यानी कि ए बी, ए बी बराबर होगा किसके, सूत्र होगा एक्स टू माइनस में एक्स वन का स्क्वायर प्लस में वाई टू माइनस में वाई वन का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं आगे। तो हमारा जो ए बी होगा वो बराबर होगा अंडर रूट में एक्स टू, देखिए बच्चों क्या है, एक्स टू है हमारे पास माइनस का एक और इसमें से हमें माइनस करना है एक्स वन, और एक्स वन भी हमारा क्या है माइनस पाँच। तो बच्चों यहाँ पर जब आप माइनस करके और यहाँ पर माइनस पाँच करोगे तो आगे देखते हैं प्लस में वाई टू, वाई टू है बच्चों हमारे पास तीन और वाई वन है सात का स्क्वायर। तो अंडर रूट में बच्चों ध्यान से देखिए, माइनस का एक और माइनस माइनस क्या होगा प्लस, तो माइनस का एक और प्लस का पाँच का स्क्वायर, और यहां पर होएगा तीन माइनस सात का स्क्वायर। चलिए करते हैं। तो बच्चों माइनस एक और प्लस का पाँच तो होगा चार का स्क्वायर, और माइनस का सात और प्लस का तीन होगा यानी कि माइनस का चार का स्क्वायर। तो ये होगा बच्चों चार का स्क्वायर यानी सोलह, और माइनस चार का स्क्वायर भी होगा सोलह, तो ये आएगा हमारे पास अंडर रूट के अंदर बत्तीस। क्या आएगा अंडर रूट के अंदर बत्तीस। अब इसके टुकड़े करेंगे, ए बी बराबर में बत्तीस के दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, यानी कि दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस।
तो बच्चों एक जोड़ा ये बाहर आएगा एक में, एक जोड़ा ये बाहर आएगा एक में, और बचेगा अंडर रूट के अंदर दो, यानी कि जो बीच की दूरी होगी वो होगी चार अंडर रूट दो, यानी कि दो बिंदुओं के मध्य ये वाली जो दूरी होगी ए बी वो होगी चार अंडर रूट दो। तो बच्चों यदि हमें दो बिंदुओं के निर्देशांक पता हो तो उनके बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए हम दूरी सूत्र का प्रयोग करते हैं, और वो दूरी सूत्र होता है अंडर रूट के अंदर x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। इससे हम बच्चों दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं। आगे देखते हैं, आगे है बच्चों हमारे पास कि निर्धारित कीजिए कि बिंदु एक कोमा पाँच, दो कोमा तीन और माइनस दो कोमा माइनस ग्यारह संरेखी हैं। चलिए देखते हैं, एक रेखा है और उस पर तीन बिंदु हैं ए, बी और सी, ठीक है बच्चों। और ए के निर्देशांक हैं एक कोमा में पाँच, बी के निर्देशांक हैं दो कोमा में तीन और सी के निर्देशांक है माइनस दो कोमा में माइनस ग्यारह, ठीक है बच्चों। अब हमसे संरेखी पूछ रहे हैं, तो संरेखी का मतलब क्या होता है समझिए। संरेखी का मतलब होता है कि A B plus B C बराबर में A C, A B plus B C में क्या हो रहा है बराबर में ए सी। यदि A B plus B C बराबर में ए सी होगा तो हम कह सकते हैं कि ये तीनों बिंदु सन, तीनों बिंदु हैं वो संरेखी हैं, यानी कि एक ही रेखा पर बन रहे हैं। तो चलिए बच्चों इसे सिद्ध करते हैं। उसके लिए हमें ए बी की दूरी चाहिए यानी और बी सी की दूरी चाहिए और ए सी की दूरी चाहिए। चलिए करते हैं। सबसे पहले बच्चों हम करते हैं ए बी। तो ए बी दूरी ज्ञात करने के लिए पहले मैं इसे मान लेता हूं एक्स टू वाई टू, इसे मान लेता हूं एक्स वन वाई वन, इसे मान लेता हूं मैं x two y two. A B ज्ञात करना है तो ए बी ज्ञात करने के लिए दूरी सूत्र का प्रयोग करेंगे तो बच्चों वो होगा हमारा x two minus x one का स्क्वायर होल स्क्वायर प्लस में y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है बच्चों। तो करते हैं इसको, तो बराबर में ये होगा हमारे पास अंडर रूट के अंदर, देखिए एक्स टू है हमारे पास दो माइनस एक्स वन है एक, तो दो माइनस एक का स्क्वायर प्लस वाई टू है बच्चों हमारे पास तीन माइनस पांच का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारा होगा दो माइनस एक यानी का एक का स्क्वायर और तीन माइनस पाँच यानी कि माइनस पाँच का, माइनस दो का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो ये होगा हमारे पास एक प्लस चार यानी कि एक प्लस चार बराबर में होगा अंडर रूट पाँच। कितना होगा अंडर रूट पाँच, यानी कि हमारी ए बी इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी आई है हमारे पास अंडर रूट पाँच। अब करेंगे हम बी सी, क्या करेंगे बी सी। तो बी सी ज्ञात करने के लिए बच्चों हम यहाँ पर इसे मान लेंगे एक्स वन वाई वन और इसे मान लेंगे एक्स टू वाई टू। ठीक है, तो हम करते हैं आप बी सी। बी सी ज्ञात करने के लिए हमें सूत्र का प्रयोग करना पड़ेगा, x two minus x one का स्क्वायर प्लस में y two minus y one का स्क्वायर। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो हमारा यहाँ पर जो <clears throat> होगा बी सी, तो एक्स टू है हमारा इस बार माइनस का दो, क्या है अंडर रूट के अंदर माइनस का दो, ठीक है, माइनस का दो, और उसमें से हमें घटाना है एक्स टू में से एक्स वन यानी कि माइनस का दो का स्क्वायर प्लस उसके बाद बच्चों वाई टू, और वाई टू है हमारे पास माइनस का ग्यारह, और इसमें से हमें घटाना है वाई वन यानी कि तीन का स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ देखते हैं बच्चों हमारे पास ये आएगा माइनस दो और माइनस दो यानी कि माइनस का चार का स्क्वायर और प्लस में माइनस ग्यारह और माइनस तीन आएगा माइनस चौदह का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, और वो होगा हमारे पास माइनस चार का स्क्वायर होगा सोलह और माइनस चौदह का स्क्वायर होगा एक सौ छियानवे। कितना होगा एक सौ छियानवे, तो एक सौ सोलह और एक सौ छियानवे होगा अंडर रूट के अंदर दो, नौ एक दस और ग्यारह, दो, दो सौ बारह। कितना होगा अंडर रूट के अंदर दो सौ बारह। अब बच्चों हम तीसरे नंबर पर निकालेंगे एसी। क्या निकालेंगे एसी। तो एसी हमारा इस बार बच्चों एसी निकालने के लिए हमें इसे मान लेंगे x one Y one A को और इसे मान लेंगे एक्स टू वाई टू। ठीक है, तो एसी निकालेंगे। एसी होगा हमारे पास x two minus x one, x two है हमारा माइनस का दो माइनस में एक्स वन है हमारा एक, तो दो माइनस का दो स्क्वायर होगा प्लस में वाई टू, वाई टू है हमारे पास माइनस का ग्यारह और वाई वन है हमारे पास माइनस पाँच है, तो माइनस का पाँच का स्क्वायर। ठीक है, तो करते हैं इसे, ये होगा हमारे पास माइनस का दो और माइनस का एक यानी कि माइनस का तीन का स्क्वायर प्लस में माइनस का सोलह का स्क्वायर। ठीक है, तो माइनस तीन का स्क्वायर होगा बच्चों नौ और सोलह का स्क्वायर होता है दो पाँच है यानी कि दो सौ छप्पन। ठीक है, तो बच्चों ये आएगा हमारे पास दो सौ छप्पन और नौ, ये आएगा दो सौ पैंसठ, अंडर रूट के अंदर दो सौ पैंसठ। ठीक है, तो बच्चों अब ध्यान से देखिए, क्या मेरे पास A B plus B C यानी कि A B plus B C तो A B plus B C बराबर में चेक करते हैं हम ए सी। तो ए बी है मेरे पास अंडर रूट पाँच प्लस में बी सी है मेरे पास अंडर रूट में दो सौ बारह बराबर में ए सी है हमारे पास दो सौ अंडर रूट के अंदर दो सौ पैंसठ। तो बच्चों मैं कह सकता हूं कि A B plus B C है वो बराबर नहीं है, बराबर नहीं है ए सी के। तो क्या हम कह सकते हैं संरेखी है? तो यह संरेखी नहीं है। यह तीनों बिंदु क्या है? संरेखी नहीं है, यानी कि ये तीनों बिंदु एक ही रेखा पर स्थित नहीं है। यदि ये तीनों बिंदु एक ही रेखा पर स्थित होते तो <clears throat> दोनों भाग है जो रेखा के, उन दोनों भागों का योग है वो पूरी भुजा के बराबर होता। ठीक है, तो आगे देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमें कह रहा है कि जांच कीजिए कि क्या बिंदु पांच कोमा माइनस दो और छह कोमा माइनस चार और कोमा सात कोमा माइनस दो एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं या नहीं है। तो बच्चों मान लीजिए ये हमारे पास एक त्रिभुज है एबीसी, ठीक है, और इसमें ए बिंदु के निर्देशांक है हमारे पास पांच कोमा माइनस दो, बी के निर्देशांक हैं छह कोमा चार और सी के निर्देशांक है हमारे पास सात कोमा माइनस में दो। ठीक है बच्चों, चलिए देखते हैं। अब बच्चों यदि मेरी समद्विबाहु त्रिभुज का हमें पता होना चाहिए, समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, जिसकी दो भुजाएं क्या हो, बराबर हो। तो हम इनके बीच की दूरी निकालेंगे, यानी कि ए बी, बी सी और ए सी। यदि इन तीनों दूरियों में से दो दूरियां बराबर होंगी, यानी कि दो दूरियां बराबर होंगी, यानी कि दो भुजाएं क्या होंगी, बराबर होंगी, तो ये क्या होगा, एक समद्विबाहु त्रिभुज होगा। ठीक है बच्चों, तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या चाहिए, ए बी। क्या चाहिए, ए बी। सबसे पहले मैं ए बी निकालूंगा, तो ए बी निकालने के लिए इसे मैं मान लेता हूं एक्स टू वाई टू और ये मान लेता हूं एक्स वन वाई वन। ठीक है बच्चों, तो दूरी सूत्र का प्रयोग करेंगे, वो होता है एक्स टू माइनस में एक्स वन का स्क्वायर प्लस में वाई टू माइनस में वाई वन का स्क्वायर। ठीक है, तो यहां पर आप ध्यान से देखिए, मेरा जो एक्स टू है वो है मेरा छह माइनस में एक्स वन है बच्चों मेरा पांच, तो छह माइनस पांच का स्क्वायर प्लस में वाई टू है मेरा चार और वाई वन है बच्चों मेरे पास माइनस का दो का स्क्वायर। तो करते हैं इसे, तो छह माइनस पांच यानी कि एक का स्क्वायर प्लस में चार में से माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, यानी कि चार प्लस दो यानी कि छह का स्क्वायर। तो बच्चों ये आएगा एक का स्क्वायर यानी कि एक का स्क्वायर यानी कि एक प्लस छः का स्क्वायर छत्तीस बराबर में होगा अंडर रूट सैंतीस। क्या आएगा? अंडर रूट सैंतीस। यानी कि हमारे पास जो ए बी भुजा है वो कितनी आई? अंडर रूट सैंतीस। यानी कि ए और बी के बीच की दूरी कितनी आई है? अंडर रूट सैंतीस। अब बच्चों हम चेक करेंगे बी सी। तो बी सी चेक करने के लिए भी हमें कौन सा दूरी सूत्र का प्रयोग करना पड़ेगा? X two minus X one का स्क्वायर प्लस में वाई टू माइनस में वाई वन का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, ये हमें करेंगे। तो इस बार हम इसको मान लेते हैं एक्स वन वाई वन और इसे मान लेते हैं हम एक्स टू वाई टू। चलिए करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक्स टू में से एक्स वन को घटाना है। तो एक्स टू है मेरा सात माइनस एक्स वन है मेरा छः, तो सात माइनस छः का स्क्वायर प्लस में वाई टू बच्चों हमारा है यहाँ पर माइनस का दो और इसमें से हमें घटाना है चार, माइनस का चार घटाना है तो माइनस चार। तो बच्चों ये सात माइनस छः यानी कि एक का स्क्वायर और उसके बाद माइनस दो और माइनस चार यानी कि माइनस छः का स्क्वायर। ठीक है, तो एक का स्क्वायर होगा बच्चों एक और छः का स्क्वायर होगा माइनस छः का स्क्वायर होगा छत्तीस, तो एक माइनस छः का स्क्वायर होगा प्लस का छत्तीस, तो एक प्लस छत्तीस यानी कि अंडर रूट में सैंतीस। ठीक है बच्चों, तो बच्चों हमने यहाँ पर देखा कि हमारी इस त्रिभुज की दो भुजाएं जो बराबर हो रही हैं यानी कि ए बी और बी सी। अब बच्चों तीसरी भुजा को हमें यहाँ चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें पूछ रहा है कि हमें बताना है कि जांच कीजिए कि एक बिंदु पाँच कोमा माइनस दो, छः कोमा चार और सात कोमा माइनस दो एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो हमने चेक कर लिया। तो हमने चेक करने से तीसरा हमें चेक करने की जरूरत नहीं है, वैसे आप कर सकते हैं। मान लीजिए हमारा जो ए सी है वो बराबर होगा अंडर रूट में, इस बार बच्चों हम इसे मान लेते हैं ए सी के लिए, इसे मान लेते हैं एक्स वन वाई वन और इसे मान लेते हैं एक्स टू वाई टू। ठीक है, तो x two x, x two minus x one, तो एक्स टू है हमारा सात माइनस में पाँच का स्क्वायर प्लस में वाई टू है हमारा माइनस का दो और वाई वन है हमारा माइनस का दो, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इसे करते हैं, ये होगा हमारा सात माइनस पाँच यानी कि दो का स्क्वायर और माइनस का दो और माइनस का दो हो जाएगा माइनस का चार का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो ये हो जाएगा अंडर रूट के अंदर चार प्लस सोलह यानी कि होगा अंडर रूट के अंदर बीस। क्या होगा? अंडर रूट के अंदर बीस। तो हमारी यहाँ पर दो भुजाएं बराबर हैं, तो मैं कह सकता हूँ कि ए बी बराबर में बी सी बराबर नहीं है ए सी। तो किसी भी त्रिभुज की यदि तीनों भुजाएं बराबर हो जाती हैं वो होता है समबाहु त्रिभुज, और किसी त्रिभुज की दो भुजाएं बराबर हों तो वो होता है समद्विबाहु त्रिभुज। तो बच्चों यहाँ पर दो भुजाएं बराबर है यानी कि ए बी बराबर बी सी है, तो मैं कह सकता हूँ ये समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो यह समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो यह समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं, हम यह कह सकते हैं। तो आगे देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारे पास कि x अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदु दो कोमा माइनस पाँच और बिंदु माइनस दो कोमा नौ से समदूरस्थ है। तो बच्चों समदूरस्थ का मतलब होता है कि समान दूरी पर स्थित है। मान लीजिए ये x अक्ष पर एक बिंदु है B और जिसके निर्देशांक मैंने आपको पहले ही बताया था कि x अक्ष पर हमेशा y zero होता है, तो x अक्ष पर जो निर्देशांक होंगे वो होंगे x और जीरो। और ये बिंदु दो है हमारे पास a और c। हमें सिद्ध करना है या प्रूफ हमें दिया है प्रश्न ने कि ये जो x अक्ष पर एक बिंदु है जो बिंदु A से और C से समदूरस्थ पर है, यानी कि AB वो बराबर है BC के। तो A के निर्देशांक है हमारे पास दो कोमा में माइनस पाँच और ये है हमारे पास में माइनस दो कोमा में नौ। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हमें सिद्ध करना है, हमें सिद्ध हमें दिया है और हमें ज्ञात करना है कि x अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए, यानी कि x अक्ष पर ये x की हमें x का मान ज्ञात करना है और हमें दिया है कि AB बराबर में BC है। तो यहाँ आप कह सकते हैं कि हमें दिया है कि AB बराबर में BC है। तो चलिए करते हैं बच्चों, सबसे पहले हम निकालेंगे AB। तो AB के लिए हमें यहाँ पता है दूरी सूत्र AB के लिए हम इसे मान लेते हैं x1 y1 और इसे मान लेते हैं x2 y2। तो इसके लिए हम यूज करेंगे दूरी सूत्र, वो होता है x2 minus में x1 का स्क्वायर प्लस में y2 minus में y1 का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो चलिए देखते हैं। तो हमारे पास इस बार x2 है x minus में x1 है दो, तो x minus दो का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, उसी प्रकार यहाँ पर हमारे पास जो y2 है यानी y2 है हमारे पास जीरो और y1 है हमारे पास माइनस का पाँच। तो बच्चों इसको हम ब्रैकेट को खोलेंगे तो x minus दो का स्क्वायर यानी कि a minus B का स्क्वायर। तो बच्चों a minus B का स्क्वायर होता है a square यानी कि x का स्क्वायर, b का स्क्वायर होता है बच्चों दो का स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर होता है चार और माइनस का दो ए बी यानी कि दो दूना चार, तो माइनस का दो ए बी, तो ये होगा माइनस का चार एक्स। उसी प्रकार बच्चों जो माइनस माइनस प्लस पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस। ठीक है, आगे देखते हैं, इसे सरल रूप में लिखते हैं तो ये होगा हमारा एक्स स्क्वायर माइनस में चार एक्स और पच्चीस प्लस चार होगा बच्चों उनतीस। क्या होगा उनतीस, यानी कि हमारी जो ए बी दूरी आई है वो आई है एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस उनतीस अंडर रूट के अंदर। इसी प्रकार बच्चों हम निकालेंगे बी सी।
तो BC के लिए हमें दूरी सूत्र का प्रयोग करते हैं, x2 minus में x1 का स्क्वायर प्लस में y2 minus में y1 का स्क्वायर। इस बार बच्चों हमारा जो x2 y2 है ये है x2 और ये है हमारा x1 y1। चलिए देखते हैं। तो हमारा x2, x2 है हमारे पास माइनस का दो और <clears throat> x1 है हमारे पास x, तो x minus का दो माइनस का x का स्क्वायर प्लस में y2, y2 बच्चों हमारे पास है नौ और y है हमारे पास जीरो, तो नौ माइनस जीरो का स्क्वायर। तो बच्चों इसे हम ओपन करेंगे तो माइनस दो, ये है हमारा a और ये है हमारा b, तो ये है a minus B का स्क्वायर। तो बच्चों इस करेंगे तो a square, यहाँ a है हमारा माइनस का दो, माइनस का दो का स्क्वायर होगा चार प्लस बी स्क्वायर, b है हमारा x तो ये होगा एक्स स्क्वायर। और बच्चों यहाँ पर माइनस दो ए बी करेंगे तो देखिए ध्यान से माइनस का दो, इस बार a हमारा माइनस का दो है, क्या है, और b है हमारा x, और नौ का स्क्वायर होगा बच्चों इक्यासी। ठीक है, तो आगे देखते हैं इसे। तो अंडर रूट के अंदर हमारे पास आएगा एक्स स्क्वायर और ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो प्लस चार एक्स, और बच्चों इक्यासी और प्लस चार हो जाएगा पिचासी। ठीक है, अब ये है हमारी बीसी। ठीक है, अब करते हैं बच्चों हम प्रश्नानुसार। तो प्रश्नानुसार ध्यान से देखिए, प्रश्न में हमें दिया है कि यह समदूरस्थ है, यानी कि ए बी बराबर क्या है, बी सी है। तो ए बी बराबर यदि बी सी है तो बच्चों ध्यान दीजिए, क्या ए बी का स्क्वायर भी बराबर होगा बी सी के स्क्वायर के? बिल्कुल होगा। तो यदि हमारे पास ये अंडर रूट के अंदर है और यदि मैं स्क्वायर लगाऊंगा यहाँ पर तो इनके क्या है, जो अंडर रूट है वो क्या हो जाएंगे, हट जाएंगे। तो बच्चों जो हमारा ए बी है वो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस में चार एक्स प्लस में उनतीस, और बराबर में जो हमारा बी सी है वो है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में क्या आएगा पिचासी। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं इसे, ये हमारे पास यहाँ पर एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा और ये उधर जाएगा माइनस का चार एक्स, तो ये हो जाएगा आठ एक्स, क्या हो जाएगा आठ एक्स, और ये पिचासी जब इधर आएगा तो ये आएगा उनतीस माइनस में पिचासी। अब पिचासी में से उनतीस घटाएंगे बच्चों तो पंद्रह में से नौ जाएगा छः और सात में से दो जाएगा पाँच, तो आठ एक्स बराबर आएगा माइनस का छप्पन और x बराबर आएगा माइनस का छप्पन बटा में आठ यानी कि माइनस का सात। x क्या आएगा माइनस का सात। और हमें पूछ रहा है कि x अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो माइन दो कोमा माइनस पाँच और माइनस दो कोमा नौ से समदूरस्थ हो, तो बच्चों वो एक्स अक्ष पर वो बिंदु होगा, वो होगा माइनस का सात। क्या होगा? माइनस का सात। और इसके जो निर्देशांक होंगे वो होंगे माइनस सात कोमा में जीरो। क्या होंगे? माइनस सात कोमा में जीरो। और ये जो बिंदु बी के निर्देशांक होंगे क्या होंगे? बिंदु बी। हमने यहाँ पर एक्स अक्ष पर जो निर्देशांक माने थे वो माने थे बिंदु बी के। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है बच्चों हमारे पास कि y का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु P दो कोमा माइनस तीन और बिंदु Q जिसके निर्देशांक है दस कोमा वाई के बीच की दूरी दस मात्रक है। तो बच्चों इस बार हमें बीच की दूरी दोनों बिंदुओं के दी हुई है और हमें यहाँ पर y का मान ज्ञात करना है। मान लीजिए ये हमारे पास एक दो बिंदु है P और Q, ठीक है, और इनके जो बीच की दूरी है, इनके जो बीच की दूरी है वो हमें दी है दस मात्रक। और जो बिंदु P के निर्देशांक है बच्चों वो है दो कोमा में माइनस तीन और हमारे पास Q के निर्देशांक है वो है दस कोमा में y। ठीक है बच्चों, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, दूरी सूत्र का यूज करना होगा। तो दूरी सूत्र यानी कि PQ बराबर में होगा x2 minus में x1 का स्क्वायर प्लस में y2 minus में y1 का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो आगे देखते हैं। इस बार हमें दूरी दी हुई है तो 10 बराबर में x2, इस बार बच्चों ये हमारा x2 है, इसे मान लेते हैं x1 y1, इसे मान लेते हैं हम x2 y2। तो x2 हमारा है 10 और x1 है हमारा 2, तो 10 माइनस दो का स्क्वायर प्लस में बच्चों y2 है हमारा y और माइनस में y1 है हमारा माइनस में तीन का स्क्वायर। तो करते हैं बच्चों इसको, तो 10 माइनस दो यानी कि 8 का स्क्वायर प्लस में y minus minus plus यानी कि y plus में तीन का स्क्वायर। ठीक है, तो 8 का स्क्वायर बच्चों होगा चौंसठ प्लस में y plus तीन का यानी कि a plus B का होल स्क्वायर होगा बच्चों ए स्क्वायर यानी कि y square B square यानी कि तीन का स्क्वायर नौ प्लस दो ए बी यानी कि दो वाई दो तिया छः वाई, क्या होगा छः वाई बराबर में होगा दस। ठीक है बच्चों, अब हम दोनों साइड में क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, दोनों साइड में स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर दस का स्क्वायर होगा सौ और यहाँ पर अंडर रूट हट जाएगा तो ये बचेगा चौंसठ प्लस वाई का स्क्वायर प्लस नौ प्लस छः वाई। ठीक है बच्चों, तो ये चौंसठ इधर जाके घटेगा तो चौंसठ घटेगा तो छत्तीस, छत्तीस में से जब नौ घटेगा तो यहाँ पर हो जाएगा सौ माइनस में चौंसठ और माइनस में नौ बराबर में बचेगा हमारे पास वाई स्क्वायर प्लस छः वाई। तो चौंसठ, सौ में से चौंसठ जाएगा बच्चों छत्तीस और छत्तीस में से जब नौ जाएगा तो हमारे पास बचेगा सत्ताईस, तो सत्ताईस बराबर में वाई स्क्वायर प्लस में छः वाई। ठीक है बच्चों, तो ये बन गई हमारे पास एक द्विघात समीकरण। तो हम इसे करते हैं द्विघात समीकरण में, तो वाई स्क्वायर प्लस छः वाई और ये सत्ताईस है बच्चों उधर जाके होगा माइनस का, तो माइनस का सत्ताईस बराबर में क्या होगा, जीरो। अब बच्चों इसके गुणनखंड करेंगे द्विघात समीकरण से, तो ऐसे सत्ताईस माइनस का सत्ताईस वाई स्क्वायर के दो ऐसे गुणनखंड निकालेंगे जिनका प्लस माइनस करने पर छह वाई आए और गुणा करने पर माइनस का सत्ताईस वाई आए। तो बच्चों होगा वो नौ और तीन, यानी कि नौ वाई और तीन वाई। अब मुझे छह वाई चाहिए प्लस का, तो मैं नौ वाई यानी कि बड़ी संख्या को रखूंगा प्लस का, तो ये होगा हमारा वाई स्क्वायर प्लस में नौ वाई और माइनस में तीन वाई और माइनस में सत्ताईस बराबर होगा जीरो के। तो बच्चों यहाँ कॉमन लेंगे वाई, तो यहाँ बचेगा वाई, वाई से वाई कट जाएगा, वाई बचेगा, और यहाँ पर वाई से वाई कटेगा तो बचेगा नौ, वाई प्लस नौ। तो बच्चे आगे भी हम कॉमन लेंगे माइनस का तीन और माइनस से माइनस कट जाएगा और तीन से तीन कट जाएगा तो यहाँ बचेगा वाई, और आगे बच्चों माइनस से माइनस कट जाएगा तो प्लस तीन निमा सत्ताईस माइनस नौ बराबर जीरो होगा। तो बच्चों वाई प्लस नौ बराबर जीरो होगा और y माइनस तीन बराबर क्या होगा, जीरो। तो y बराबर आएगा माइनस नौ और y बराबर आएगा बच्चों तीन। तो हमारे पास y का वह मान ज्ञात करना है जिसके लिए बिंदुओं दो कोमा माइनस तीन और दस कोमा वाई के बीच की दूरी दस मात्रक है। तो बच्चों इसके दो उत्तर होंगे, एक तो y का मान होगा धनात्मक तीन और एक होगा ऋणात्मक नौ। ठीक है बच्चों, देखिए बच्चों प्रश्न है अगला, अगला प्रश्न है कि यदि Q, Q के निर्देशांक है जीरो कोमा एक, बिंदुओं P, P के निर्देशांक है पांच कोमा माइनस तीन और R के निर्देशांक हैं x, कोमा छह से समदूरस्थ है। तो बच्चों प्रश्न के अनुसार यानी कि जो हमारा बिंदु Q है, जो हमारा बिंदु Q है वो P और R से क्या है, समदूरस्थ है, यानी कि हम कह सकते हैं कि PQ बराबर में QR है। और हमारे पास यहाँ पर जो बिंदु Q के निर्देशांक है वो है जीरो कोमा में एक और हमारे पास P के निर्देशांक है पाँच कोमा में माइनस तीन और हमारे पास जो R के निर्देशांक है वो x, कोमा छः है। और बच्चों हमें x का मान ज्ञात करने, तो देखते हैं प्रश्नानुसार। तो बच्चों प्रश्नानुसार हमारे पास है PQ बराबर में QR। ठीक है बच्चों, PQ बराबर में QR है हमारे पास, क्योंकि हमें पता है कि ये दोनों ही क्या है, बिंदु Q से समदूरस्थ हैं। तो क्या बच्चों PQ का जो स्क्वायर है वो बराबर होगा QR के स्क्वायर के? बिल्कुल होगा। तो बच्चों बिंदु जो PQ के बीच की दूरी, यानी कि PQ की हमें दूरी निकालनी है, तो वहां दूरी सूत्र लगता है x two minus x one plus में y two minus y one का स्क्वायर। बच्चों लेकिन यहाँ हमने स्क्वायर लगा रखा है तो अंडर रूट नहीं लगेगा, तो मैं लिखूंगा x two minus x one का स्क्वायर प्लस में वाई टू माइनस में वाई वन का स्क्वायर बराबर। इसी तरह बच्चों यहाँ भी होगा, अगर हमने यहाँ पर स्क्वायर लगा रखा है तो अंडर रूट लगाने की जरूरत नहीं है, तो एक्स टू माइनस में एक्स वन का स्क्वायर प्लस में वाई टू माइनस में वाई वन का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं इसे।
तो सबसे पहले इसे लेते हैं हम PQ में। तो PQ में हम मानते हैं ये हमारा है <clears throat> x2 और ये है हमारा y2। तो देखते हैं बच्चों x2 है हमारे पास जीरो, x2 है हमारे पास जीरो माइनस में और x two minus x one, x one है हमारे पास पाँच का स्क्वायर प्लस में वाई टू है बच्चों हमारे पास एक और वाई वन है हमारे पास माइनस का तीन का स्क्वायर, ये बराबर होगा। उसी प्रकार बच्चों यदि हम क्यू आर निकालेंगे तो इस बार हमारा x to Y to ये है और हमारा एक्स वन वाई वन ये है। तो एक्स टू बच्चों यानी कि x में से एक्स जीरो, तो x ये होगा x minus zero का स्क्वायर प्लस में वाई टू, वाई टू है बच्चों हमारा छः और माइनस में क्या होगा एक का स्क्वायर। चलिए करते हैं बच्चों जीरो माइनस पाँच यानी कि पाँच का स्क्वायर होगा बच्चों पच्चीस प्लस में एक और माइनस, यहाँ पर देखिए एक माइनस माइनस क्या होगा प्लस, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, तो एक माइनस तीन क्या होगा एक प्लस तीन, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो एक प्लस तीन यानी कि क्या होगा चार का स्क्वायर, क्या होगा चार का स्क्वायर बराबर होगा बच्चों x माइनस जीरो, तो जीरो का यानी कि ये होगा एक्स स्क्वायर प्लस में छः माइनस एक होता है बच्चों पाँच, तो पाँच का स्क्वायर, तो ये होएगा पच्चीस प्लस में सोलह बराबर में एक्स स्क्वायर प्लस में पच्चीस। तो बच्चों ये पच्चीस से पच्चीस यहाँ कट जाएगा तो एक्स स्क्वायर बराबर में आएगा सोलह और एक्स बराबर आएगा अंडर रूट में सोलह और एक्स बराबर आएगा हमारे पास प्लस माइनस चार, क्या आएगा प्लस माइनस चार, यानी कि एक्स का मान हम धनात्मक चार भी रख सकते हैं और ऋणात्मक चार भी रख सकते हैं, दोनों ही यहाँ पर हमारे सही होंगे। तो बच्चों इसी के साथ जो हमारा अध्याय सात का भाग एक है वो यहीं समाप्त होता है। तो बच्चों हमने इसमें निर्देशांक ज्यामिति क्या होती है, निर्देशांक क्या होते हैं उस उनको जाना, और बच्चों हमने जो दूरी सूत्र है उसके बारे में जाना और दूरी सूत्र पर आधारित कुछ प्रश्न किए। तो बच्चों मिलते हैं आगे इसी अध्याय के भाग दो में, तब तक के लिए धन्यवाद।